Hello friends, welcome to Loveinter10 YouTube channel. Loveinter10 YouTube channel में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? दोस्तों वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होगा। आज की इस video में हम बात करेंगे क्यों हर समय हमारे दिमाग में एक ही पर्सन हमेशा रहता है। मतलब कि आज की इस video में हम Law of Attraction के बारे में बात करेंगे। क्यों हर समय हमारे दिमाग में एक पर्सन हमेशा रहता है, क्यों एक ही इंसान हमारे दिमाग में छाया हुआ रहता है। कभी आपने देखा है कि आप किसी भी इंसान के बारे में सोचना तक नहीं चाह रहे हो, फिर भी उसकी बातें, उसके कई सारे ख्याल आपके मन में आए जा रहे हैं और आपको लग रहा है कि मैं क्यों उसी इंसान के बारे में सोच रहा हूँ। तो आज की इस video में हम आपको कुछ ऐसे पॉइंट बताने वाला हूँ कि क्यों आपके साथ ऐसा हो रहा है, आखिर ये सारी चीज़ें आपके साथ हो क्यों रही हैं। यहाँ पर मैं आपको फोर ऐसे पॉइंट बताऊंगा जिनसे आप आसानी से जज कर पाएंगे कि क्यों आपके साथ ऐसा हो रहा है। मतलब कि यहाँ पर मैं आपको Law of Attraction के बारे में बताऊंगा क्यों हर समय आपके दिमाग में एक पर्सन हमेशा रहता है, ऐसा आपके साथ हो क्यों रहा है। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों video में आगे बढ़ते हैं। और video में आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन करके ऑन कर लीजिएगा ताकि इस तरह की आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों video में आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर बात करते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले पॉइंट के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहला पॉइंट है वो ये है कि जब वो इंसान आपको मैनिफेस्ट कर रहा होता है तो कई सारी यादें आपके मन के अंदर घूमती रहती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उस इंसान की एनर्जी आपके माइंड में कुछ मैसेज भेजती रहती है, आपको कुछ बताने की कोशिश करती रहती है। इस तरह से आप ना चाहते हुए उस इंसान के बारे में सोचते रहते हो, इसीलिए आपके साथ ऐसा होता है। और इसी वजह से एक ही पर्सन आपके दिमाग में हमेशा घूमता रहता है, हमेशा छाया हुआ रहता है। तो I hope इस पहले पॉइंट को आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में। दूसरा पॉइंट है जब कोई आपको लव वाइब्रेशन भेजता है। दूसरा रीजन है, आपने देखा होगा कि जब कोई इंसान आपको लव वाइब्रेशन भेजता है तब भी आपके मन में कोई ना कोई उस इंसान से रिलेटेड बातें घूमती हैं। आप नहीं सोचना चाहते फिर भी उस इंसान का ख्याल आपके मन में आता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उस इंसान की पॉजिटिव एनर्जी आपके मन को उस वक्त टच कर रही होती है, जिस कारण से ये सारी चीजें होती हैं आपके साथ। तभी वो इंसान आपके माइंड में हर समय घूमता रहता है, हर समय छाया हुआ रहता है। मतलब कि वो जब आपको लव वाइब्रेशन भेजता है तभी वो एक ही पर्सन आपके माइंड में छाया हुआ रहता है। तो ये दूसरा पॉइंट भी आप समझ गए होंगे कि क्यों आपके साथ ऐसा होता है। अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट के बारे में। तीसरा रीजन है जब किसी इंसान से आपकी लड़ाई हो चुकी है और आप कुछ बोल नहीं पाते हो। आपने देखा होगा कि किसी इंसान से जब आपकी लड़ाई हो जाती है और नहीं चाहते हुए आप उस इंसान को भूल नहीं पाते हो, आपने उस बात को काफी पीछे छोड़ दिया, लेकिन फिर भी आपके मन में किसी न किसी कोने में वो सारे इंसिडेंट आकर घूमते रहते हैं। और जब वो सारी चीजों में आप कभी अपने दिल से मन से बोलना था वो बोल नहीं पाते हो, तो भी आपके मन में कई सारी बातें आती रहती हैं। वो आपको ये बताती रहती हैं कि उस वक्त आपको ये जवाब देना चाहिए था, ये बोलना चाहिए था, ऐसे बोलते तो बहुत अच्छा रहता। इस वजह से कई बार आप नोटिस करोगे कि नहीं चाहते हुए भी वही इंसान बार बार आपके दिमाग में घूम रहा है। तो ऐसा इस पॉइंट की वजह से भी होता है। तो आई होप इस पॉइंट को भी आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं चौथे पॉइंट के बारे में। चौथा रीजन है वो ये है कि कई बार हम उस पल को सोचते रहते हैं जो हमने उस इंसान के साथ बिताया होता है। जी हाँ दोस्तों, कई बार ना हम उस इंसान को नहीं याद कर रहे होते हैं, हम उस इंसान के साथ बिताए हुए पल को सोचते रहते हैं। हम बार बार उस मोमेंट्स को सोचते रहते हैं जब हमने और उस इंसान ने बहुत अच्छा समय साथ में बिताया होता है। और इस वजह से आप देखोगे कि आप वही सारी मेमोरीज अपने दिमाग के अंदर चला रहे हो। जब बार बार उन्हीं सारी बातों को सोचते रहते हो तो क्या होता है कि आप अपने माइंड को एक ही मैसेज देते रहते हो कि ये चीज़ मेरी लाइफ में हो रही है, ये बातें मैं सोच रहा हूँ। तो इस वजह से भी उस इंसान का ख्याल आपके मन में आता रहता है। जरूरी नहीं है हम बार बार एक ही इंसान को याद करें, कई बार हम उस इंसान से रिलेटेड कुछ ना कुछ मेमोरीज को याद करते रहते हैं। इस कारण की वजह से भी हमें भ्रम हो जाता है कि हम उसी इंसान के बारे में सोच रहे हैं, जबकि ऐसा होता नहीं है। हम कुछ ना कुछ मेमोरीज को क्लिक करते रहते हैं और हमें लगता है कि वो इंसान हमारे माइंड में घूम रहा है, जबकि ऐसा होता नहीं है रियल में। तो दोस्तों इस पॉइंट की वजह से भी आपके माइंड में वो इंसान घूमता रहता है, ये सारी चीजें होती रहती है आपके साथ। तो यदि आप अपना ध्यान इन सारी चीजों से हटाकर, इन सारी बातों से हटाकर कहीं और लगाओगे तो ये चीज आपके दिमाग में नहीं होगी, वो इंसान आपके दिमाग में हर समय नहीं घूमेगा, ये मेमोरीज आपके दिलो दिमाग में नहीं रहेंगी, हर समय आपके दिमाग में एक ही पर्सन नहीं रहेगा। और ये आपके लिए अच्छा भी होगा क्योंकि आप एक ही इंसान के बारे में ना सोचकर अपना दिमाग अलग-अलग जगह पर लगाओगे तो ये आपके दिलो दिमाग के लिए, आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होगा। तो ये फोर पॉइंट मैंने आपको बताए हैं, चार ऐसी बातें मैंने आपको बताई हैं जिनकी वजह से ये सारी चीजें आपके माइंड में होती हैं और इस वजह से वो इंसान आपके माइंड में घूमता रहता है। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, ये चारों पॉइंट आपको पसंद आए होंगे। इनमें अभी तक आपने हमारे वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन करके ऑन कर लीजिएगा ताकि इस तरह की आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि आपकी कोई भी कमेंट वगैरह है लव लाइफ को लेकर प्रॉब्लम्स है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन आपको अवश्य दिया जाएगा। एंड में अभी तक आपने हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हैं। और यदि आप मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हो, कंसल्ट करना चाहते हो तो कॉल फॉर मी एप्लीकेशन के द्वारा मुझसे बात कर सकते हो। तो आज की इस video में बस इतना ही।